ताजा को इंग्लिश में क्या कहते हैं और ताजा की स्पेलिंग क्या होती है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। ताजा को इंग्लिश में आप फ्रेश कह सकते हैं, F R E S H fresh. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि बहुत सारे ताज़े फल खाने की कोशिश करें तो आप कह सकते हैं try to eat plenty of fresh fruit, try to eat plenty of fresh fruit. या अगर आप ये कहना चाहें कि हमें इस कमरे में कुछ ताज़ी हवा चाहिए तो आप कह सकते हैं we need some fresh air in this room, we need some fresh air in this room. Fresh की स्पेलिंग होती है F R E S H fresh.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।